हाँ जी, कुछ बच्चों की दिक्कत यह है कि अब तक कुछ नहीं पढ़े और सोच रहे किसी तरह पढ़ के पास ही हो जाएं। और कई बच्चों का ये इशू है कि पढ़ा तो सब कुछ है, फास्ट REVISION कैसे कर लें कि एक ही दिन में REVISION हो जाए। और वो बच्चे जो एक ही दिन पढ़ के पास होना चाहते हैं उनके लिए क्या है, तो उनके लिए वीडियो है। और इस वीडियो में जबरदस्त आपको टेक्निक बता रहा हूं, साथ में कहां से पढ़ना है कंटेंट भी बता रहा हूं, साथ में आपके लिए नोट्स भी अवेलेबल करा रहा हूं, जिसका यूज करके अरविंद सर की गारंटी है कि आप पास होके रहेंगे। और जो REVISION कर रहे हैं उसके REVISION में उनका विश्वास बढ़ जाएगा। जो भूलने की बात है, भूलना ही भूल जाओगे, भूलना ही भूल जाओगे। आइए तुरंत बात को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले एक अपील कि अगर आप Physics की आसान भाषा में तैयारी करना चाहते हैं, solid content, high quality content, super easy language, तो Arvind Academy channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर मेरी मेहनत आपने पसंद की है, आपको लगता है कि किसी काम आ रही है, तो अपने दोस्तों के साथ गुरु दक्षिणा के रूप में कम से कम एक दोस्त को जरूर शेयर कीजिए ये वीडियो, जिससे उसका भी भला होगा और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि मैं और मेहनत आपके लिए करूं। थंबनेल आपने देख ही लिया है, पूरी कहानी एक दिन में सीमित करनी है अपने को। कुछ नहीं पढ़े हो तो एक दिन पढ़ के क्या पास हो सकते हो, उसके चांस को बढ़ाना, 100% पास हो सकते हो। दूसरा, REVISION अगर कर रहे हो तो REVISION ऐसा कि बस चार चांद लग जाए, कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। आपको जो मैं तरीका बता रहा हूं वो Boards के लिए तरीका है और वन डे का खेल है। 7 सिटिंग आपको करनी है इसके अंदर। सिटिंग का मतलब एक बार जब बैठते हो पढ़ने तो पूरा इतना पढ़ के उठोगे तो एक सिटिंग, दोबारा जब बैठोगे पढ़ने तो दूसरी सिटिंग। ये सिटिंग का मतलब है, समझ गए हो ना। जैसे एग्जामिनेशन में बैठते हो तो 3 घंटे की 1 सिटिंग में एग्जामिनेशन दे देते हो, उसको एक सिटिंग कह रहा हूं। तो ऐसी 7 सिटिंग विथ रेस्ट लगाऊंगा, बताऊंगा, उसको फॉलो कर लीजिए। और हां, जो चैप्टर का सीक्वेंस मैं बता रहा हूं उस सीक्वेंस को डिस्टर्ब मत करिएगा। अगर आप डिस्टर्ब करेंगे तो चीजें मुश्किल लगेंगी। मैंने ये ध्यानपूर्वक अपने एक्सपीरियंस से और आपके फीडबैक पे इसको रीएडजस्ट किया है, सीक्वेंस ऑफ द चैप्टर, जिससे चीजें आसान रहे, कॉन्फिडेंस बढ़ता जाए और चौवे छक्के आप मारते जाएं। आइए तुरंत बात कर लेते हैं बिना समय गंवाए। सिटिंग 1 आप देख रहे हैं, इस सिटिंग में चैप्टर 1 और चैप्टर 5 आपको करना है। चैप्टर 1 है इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स और चैप्टर 5 है मैग्नेटिज्म एंड मैटर। सबसे शुरुआत यहां से करेंगे, किस चीजों को यूज करेंगे। एक तो वन शॉट वीडियो जो मैंने बनाए हैं 30 मिनट्स वाले, अभी मैं फोटो लास्ट में दिखाऊंगा, उसके नोट्स कहां से लेने वो भी बताऊंगा। 30 मिनट का एक वीडियो है, प्लस श्योर शॉट न्यूमेरिकल की सीरीज है, 20 मिनट उसमें लगेंगे। और अगर आपकी क्षमता है या पहले पढ़ा है, REVISION कर रहे हैं, कहीं लगे तो 1.5x से भी देख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं। लेकिन पहली बार पढ़ रहे हैं तो 1.5x से कितना पचा पाएंगे ये डाउट है थोड़ा मुझे। खैर एनीवे, 30 मिनट और 20 मिनट, एक वन शॉट 30 मिनट का, श्योर शॉट न्यूमेरिकल 20 मिनट के, इसको आप लगाइए, इन दो चैप्टर को कर जाइए। जब ये, ये दोनों चैप्टर एक सिटिंग में हो जाएं तो फिर लीजिए रेस्ट 10 मिनट का, ठीक है। रेस्ट लेने का मतलब नहीं है कि कॉलोनी छोड़ के घूमने चले जाइए, पिक्चर देखने, ये नहीं। 10 मिनट का टहल लीजिए, पानी पी लीजिए आसपास टहल के, वापस मैदान में उतरिए, सेटिंग टू के लिए, वहाँ चैप्टर सिक्स और चैप्टर एट को निपटाइए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और चैप्टर आठ है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। ये मुस्कुरा के इसकी इसकी पप्पी ले लेंगे तो भी खत्म हो जाएगा, मतलब इतना प्यारा चैप्टर है, दोनों इतने छोटे छोटे हैं, आप समझ रहे हैं। चैप्टर नंबर सिक्स और चैप्टर नंबर एट प्रेम पूर्वक खत्म हो जाएंगे। यही वन शॉट और श्योर शॉट न्यूमेरिकल इसके देखने हैं। और उसके बाद आप रेस्ट ले लीजिए दस मिनट का, काफी हल्के चैप्टर थे, एनर्जी थी, दस दस मिनट में काम हो गया रेस्ट का। फिर तीसरी सिटिंग पे आ जाते हैं, सिटिंग नंबर तीन पे चैप्टर ग्यारह और बारह डुअल नेचर और एटम्स, इसका भी आप क्या करेंगे, वन शॉट तक तीस मिनट का, श्योर शॉट न्यूमेरिकल बीस मिनट का लगाएंगे। उसके बाद आप रेस्ट लेंगे तीस मिनट का, क्योंकि यहां पर थकान हो जाएगी मेंटल आपको, तो दस मिनट में काम नहीं बनेगा, तीस मिनट का रेस्ट लीजिए, पानी पीजिए, टहलीजिए, कुछ खाइए पीजिए, चाय कॉफी पीजिए, थोड़ा बहुत जो भी गपशप मारनी हो दोस्तों के साथ मार लीजिए, लेकिन ध्यान है तीस मिनट बाद मैदान में उतरना है। अब तीस मिनट के बाद आप सिटिंग फोर में आएंगे तो चैप्टर थर्टीन और चैप्टर टू, चैप्टर थर्टीन जानते हो कौन सा है ना, बिल्कुल जानते हो, न्यूक्लाई है, और chapter two potential and capacitance है। इन दोनों को निपटाएंगे आप बड़े प्रेम पूर्वक, निपट जाएंगे, वही थर्टी मिनट वन शॉट और श्योर शॉट न्यूमेरिकल्स। साथ में इसके बाद पंद्रह मिनट का ब्रेक लेंगे, क्योंकि थोड़ा सा आपको हैवी पड़ रहा होगा पढ़ते पढ़ते, लेकिन क्योंकि एक दिन में करना है भाई, थोड़ा तो बाहुबली जैसा प्रदर्शन करना ही होगा। तो ये पंद्रह मिनट का लेस लीजिए और आ जाते हैं सिटिंग नंबर फाइव पर। तो ये रही सिटिंग नंबर फाइव, इसमें चैप्टर थ्री करंट इलेक्ट्रिसिटी और chapter number seven alternating current दोनों निपटाइए। अगेन थर्टी मिनट का वन शॉट, थर्टी मिनट और ट्वेंटी मिनट का श्योर शॉट न्यूमेरिकल। मैं बता रहा हूं ऐसा आपका काम बनेगा कि आप खुद ही नहीं समझ पाएंगे क्या हुआ है आपके साथ। मजाक नहीं, ये जो मैं ये जो मैं बनाता हूं कंटेंट ना, टॉप नॉच क्वालिटी के रहते हैं। ये नहीं सोचता हूं कि उड़ा दो इसमें से, कोशिश रहती है जितना ले लो, इसीलिए होमवर्क बहुत पड़ता है मेरा, और वीडियो में स्लो बना पाता हूं। एक दिन में पाँच पाँच वीडियो मेरे बस का नहीं है बनाना, पांच छोड़िए दो वीडियो बना लीजिए तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। एक ही वीडियो बनाने में हालत खराब हो जाती है, क्योंकि मैं सबको समेटना चाहता हूं बेहतर से बेहतर। उसके बाद रेस्ट ले लीजिए पंद्रह मिनट का। उसके बाद सिटिंग नंबर छह, सेकंड लास्ट सिटिंग, चैप्टर चौदह सेमीकंडक्टर और चैप्टर चार moving and charges and magnetism, वही तीस मिनट बीस मिनट का चक्कर चलाएंगे। फिर आप रेस्ट ले लीजिए तीस मिनट का, क्योंकि अगले दो चैप्टर थोड़े से कई बच्चों को मुश्किल लगते हैं, तो तीस मिनट खाइए पीजिए, थोड़ा घूमिए फिर भी, तीस मिनट बहुत बड़ा रेस्ट है। और उसके बाद फाइनल सेटिंग जो रहेगी वो चैप्टर नंबर दस और चैप्टर नंबर नाइन, वेव ऑप्टिक्स, छोटा चैप्टर अब ज्यादा उसमें है नहीं, डिफ्रैक्शन कोर्स में है, पता है कि नहीं, डिफ्रैक्शन कोर्स में है, डिस्पर्जन कोर्स में नहीं, डिस्पर्जन कह रहा हूं, डिफ्रैक्शन कोर्स में उसका डेरिवेशन नहीं है, है ना। कई बच्चे इसी में कंफ्यूज है, उसका भी वीडियो बना दिया सिलेबस में क्या है नहीं है, कि गलत गलत पढ़े जा रहे हैं, आएगा ही नहीं, लगे हुए हैं, है ना, या वो टॉपिक छोड़े हुए हैं जिनको पढ़ लें जो आ जाएगा। आप जरा मुझे ये बताओ कि आ, क्या बोलते हैं, इंड्यूस्ड ईएमएफ विथ मूवमेंट, है कि नहीं चार्ज में, जिसे क्या बोलते हैं, मूविंग इंड्यूस्ड ईएमएफ, मूवमेंट की वजह से मोशनल ईएमएफ कोर्स में है कि नहीं, जरा बताओ तो जरा। मोशनल ईएमएफ <clears throat> कई बच्चों को डाउट है इसमें, लिखिएगा कमेंट, जरा देखेंगे कितने लोग को क्लैरिटी है, वरना ये वीडियो जो सिलेबस का बनाया उसको देख लीजिएगा, जस्ट इसके पहले आया होगा। तो ये सेटिंग हो गई जो वीडियो का मैंने जिक्र किया। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा, सिलेबस आपको कोर्स आपको नोट्स कहां से डाउनलोड कर रहा हूं, और एक स्पेशल चीज जो कई बच्चों को पता हो गई है, कईयों को नहीं पता है। फुल चैप्टर इन 30 मिनट्स, ये समझ लीजिए बम का गोला है, मैं बता रहा हूं। जो जो बच्चा देखा है वो देखकर यही बोला कि ये कैसे 30 मिनट में इतना माल रिवाइज कराए हैं आप। आप एक वीडियो देखिए और खड़े हो जाएंगे अपनी कुर्सी छोड़कर आप, मेरा वादा है आपसे। तो इसको आप यूज करें। और दूसरा श्योर शॉट न्यूमेरिकल्स जिस तरह के बोर्ड्स में आएंगे उस तरह के 20 मिनट के अंदर, कम देखिए टाइम ओरिएंटेड है, कम समय में ज्यादा चीज करा, कराने की कोशिश है आपको, इसका यूज कीजिए, आपको लिंक सारे मिल जाएंगे, इसका खोज भी लीजिए Arvind Academy 30 मिनट्स करके तो भी, वरना सब प्लेलिस्ट वगैरह सब बनी हुई है। और उसके बाद देखिए ये मैंने आपके लिए फॉर्मूला शीट बनाई है, ये पावर पॉइंट पर फोटो चिपकाया इसलिए बड़ा बड़ा नहीं कर पाऊंगा, पीडीएफ होती तो बड़ा कर देता, पिछली बार दिखाया था। एक 2 पेज फार्मूला शीट बनाई है, ये जो अल्टरनेटिंग करंट का पिछली बार भी दिखाया था, एक पन्ने में ही आ गया है। ऐसे 2 पेजेस में कोई भी 2 पन्ने तक गया नहीं है, डेढ़ ही पन्ने तक गया है। कुछ लोग तो एक ही पन्ने में धाराशाही हो गए हैं चैप्टर। तो फुल चैप्टर इन 2 पेजेस, इसमें सारे आपको फॉर्मूले मिलेंगे, और फॉर्मूले के फॉर्मूले ही नहीं है, वो की बातें भी है, की कॉन्सेप्ट जिसमें गलती आप करते हैं। ये मैंने खुद बनाई अपने हाथ से लिखकर, हैंडराइटिंग बहुत खराब है लेकिन बड़ी कोशिश की है कि आपकी समझ में आए, बहुत संभाल संभाल के लिखा है मैंने, जिससे आपके काम आए। इस फॉर्मूला शीट को आप यूज करेंगे ना REVISION या पास होने के लिए, आप पागल हो जाएंगे, मतलब खुशी से पागल हो जाएंगे। ये कहने का मतलब है खुशी से पागल हो जाएंगे कि आपको डायमंड मिल गया है, ये कहने का मतलब है। <laughs> Formula sheet of all chapters, और ये फ्री डाउनलोड आप कर सकते हैं। कहां से ये फॉर्मूला शीट कहां से डाउनलोड करेंगे और साहब नोट्स कहां से डाउनलोड करेंगे, फटाफट समझ लेते हैं। तो ये देखिए आप क्या करिए, पीडीएफ कैसे डाउनलोड करेंगे, Arvind Academy app को डाउनलोड कीजिए, ऐसे होम पेज खुलेगा, 3 डॉट है, इसको क्लिक मार दीजिए, 3 बार हॉरिजॉन्टल बार्स बोलेंगे कायदे से, ऐसे एक विंडो खुलेगी, ये फ्री स्टडी मटेरियल दिख रहा है, इस फोल्डर, इसको क्लिक कीजिए, ऐसे कई फोल्डर्स खुल जाएंगे। ये पुरानी फोटो है, थोड़ी 2-4-5 दिन पुरानी, आपको नए में और भी चीजें दिखेंगी। और मान लीजिए श्योर शॉट न्यूमेरिकल्स 20 मिनट वाले को क्लिक करना चाहते हैं तो क्लिक करेंगे, ये पीडीएफ खुल गया, जिनको चाहो डाउनलोड कर लो, प्रिंट आउट ले लो, अपने दोस्तों को बांट दो, जो मन चाहे वो कर लो, पढ़ लो। <laughs> तो इस तरीके से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी सी जानकारी और, कुछ बच्चे सर्च में रहते हैं कि उनको ऐसे क्वेश्चंस मिल जाएं जिनके आने, एग्जामिनेशन में आने की संभावना है, तो आपके लिए मैंने श्योर शॉट क्वेश्चंस बना दिए हैं। ऐसे ही क्वेश्चंस बोर्ड एग्जामिनेशन में आते हैं, करीबन एक चैप्टर पे 30 एक क्वेश्चन है, फुली सॉल्व है, आप लेके लगा सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को बढ़िया बना सकते हैं। ट्वेल्थ पीसीएम।
और ट्वेल्थ पीसीबी आपको इकोनॉमिकल पड़े इसलिए 699 में फुली सॉल्ड मटेरियल आपके पास है और आसानी से उसको ले सकते हैं। जो बच्चे इसको लेना चाहते हैं Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए और स्टोर सेक्शन में जाकर इसको देखकर ले लीजिए और लगा मारिए, पक्का फायदा होगा आपका। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और भी जो चैलेंजेस आप फेस कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मुझे बताइए आपकी जो जो दिक्कतें, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं सारी दिक्कतें दूर की जाएं जिससे आप बेहतर पढ़ाई कर सकें, फोकस रह सकें और अपने कैरियर को बनाकर अपना और मां-बाप का नाम रोशन कर सकें। Thank you very much, wish you all the best.